Telangana की बात करते हैं, जहां पर जीत के बाद आज Congress विधायक दल की बैठक हुई है, जिसमें मुख्यमंत्री चुनने का फैसला आला कमान पर छोड़ दिया गया है। तीन राज्यों में निराशाजनक प्रदर्शन के बीच Telangana ही एक ऐसा राज्य है जहां से Congress के लिए खुशखबरी आई है। यहां पर 119 में से 64 सीटों पर जीतकर Congress स्पष्ट बहुमत की सरकार बना रही है। इस बीच सूत्रों के हवाले से खबर आ रही है कि आज ही Congress की ओर से सीएम और डिप्टी सीएम पद को जो है वो शपथ ले सकते हैं पद के उम्मीदवार, जबकि बाकी के जो मंत्री हैं वो बाद में शपथ लेंगे। तो अब देखना होगा कि क्या कुछ यहाँ पर होता है। तो 119 में से 64 सीटों पर Congress जीती है। हमारे सहयोगी निहाल किदवई हमारे साथ जुड़ गए हैं। निहाल, ये जो अभी बैठक हुई है उसके बाद मुख्यमंत्री चुनने का फैसला आला कमान पर छोड़ दिया गया है, लेकिन क्या नामों को लेकर तस्वीर साफ हो पाई है कि सीएम और डिप्टी सीएम का चेहरा कौन होने वाले हैं?
देखिए, यहाँ पर लंबी बैठक चली और इस बैठक में उम्मीद की जा रही थी कि मुख्यमंत्री के नाम के साथ साथ उप मुख्यमंत्री के नाम की घोषणा हो जाएगी, लेकिन ऐसा लगता है कि दो तीन बड़े दावेदार थे, जैसे उत्तम कुमार का नाम था, साथ साथ रेवंत रेड्डी सबसे आगे अब भी चल रहे हैं, वेंकट रेड्डी। तो ऐसे में लगता है कि बहुत ज़्यादा वहाँ पर हल्ला हंगामा हुआ और इसीलिए ये तय किया गया कि सभी विधायकों ने ये तय किया, जो पार्टी के ऑब्जर्वर थे उनकी मौजूदगी में, कि अब पार्टी आला कमान ये तय करेगा कि इस राज्य का मुख्यमंत्री कौन होगा। लेकिन जो नाम सबसे आगे मुख्यमंत्री पद के लिए चल रहा है वो है रेवंत रेड्डी और उप मुख्यमंत्री पद के लिए भट्टी विक्रमार्का मल्लू। एक चीज़ और आपको बताना चाहूँगा कि यहाँ पर जो 64 सीटों पर जीत हासिल की है Telangana में Congress ने, उसमें से 64 में से 44 सीट्स पे रेड्डीज है। तो जब 44 सीटों पर रेड्डी का दबदबा है तो जाहिर है कि मुख्यमंत्री इसी समाज से आएगा। हालांकि इसमें से बहुत सारे शेड्यूल कास्ट के भी हैं। तो अब ये देखना है कि मुख्यमंत्री और उप मुख्यमंत्री के नाम की घोषणा कितनी देर में होती है। उम्मीद की जा रही है कि मुख्यमंत्री और उप मुख्यमंत्री बहुत ज़्यादा संभावना है कि आज राजभवन में शपथ ले सकते हैं या कल। और इसके बाद 9 तारीख को यानी 9 दिसंबर को जो बाकी कैबिनेट है वो शपथ लेगी। कुल यहाँ पर 18 मुख्यमंत्री के साथ साथ 18 मंत्री बनाए जा सकते हैं। 9 दिसंबर इसलिए कहा जा रहा है कि 9 दिसंबर की एक अहमियत है Telangana के लिए। 2009 में 9 दिसंबर को ही तब के केंद्रीय गृह मंत्री पी चिदम्बरम ने संसद को बताया था कि Telangana को एक अलग राज्य बनाने की एक प्रक्रिया आज से शुरू होने जा रही है, यानी 9 दिसंबर से शुरू होने जा रही है। तो 9 दिसंबर को यहाँ विक्ट्री डे के तौर पर भी मनाया जाता है। ऐसे में केसीआर ने भी 9 दिसंबर को ही शपथ ली थी। तो यहाँ पर ज़्यादा माहौल बिगड़े नहीं और खरीद फरोख्त की भी बहुत सारी बातें, आरोप प्रत्यारोप लग रहे हैं, इसलिए कोशिश हो रही है कि मुख्यमंत्री उप मुख्यमंत्री को शपथ दिला दी जाए और बाकी जो ये हैं कैबिनेट के मंत्री हैं वो 9 दिसंबर को शपथ लेंगे। इसकी प्रबल संभावना है।